जुति सचाजी लोगों के जीवन में कई समस्याइं होती हैं तो संकष्टी चतुर्ती के दिन क्या वो उपाय करें जिसे उनकी जो समस्या है वह समाप्त हो जाए मनुस्य के जीवन में संकट और कष्ट लगा ही रहता है लेकिन कष्ट जो है या घर में उलजन है उससे मुक्ति पाने के लिए जती छोटी सी उपाय कर ली जाए तो आदमी के जीवन का जंजड जो है वह निस्चित समाप्त हो जाएगा और उन्हें सही मार्ग मिलेगा तो अब की जो माग महीना का कृष्ट पक्ष के चतुर्थी जो है संकस्टी चतुर्थी या तिला चतुर्थी कहा जाए उस दिन जदी गनेश भगवान की पूजा कर भगवान गनेश को तील का पहाड बना कर जदी अरपन करें तिलकुट तील हो या तिलकुट अरपन करें या स्वेत दुरुवा मिल जाए, स्वेत दुरुवा चड़ा हैं और चंद्रमा उदय के समय दूध में जल मिला करके ज़दी चंद्रमा को अर्ग देते हैं तो सारी समस्या का निदान हो सकता है और उस दिन चंद्रमा उदय से कुछ पहले गनेश जी की पुजा करके ओम गनेश जी का भीजमन्त जो है इसका जदी 108 बार जाप किया जाए तो मनुस्य के जीवन का जितना भी कस्ट हो वह संकस्टी चतुर्थी गनपती वप्पा की क्रपा से शमात्त हो जाएगा